पवन अरुटा ने अपनी नई फोटो के साथ अपने फैंस के दिलों में खलवाली मचा दिये ना ही ये नया गाना है और ना ही कुछ पुराना है अब क्या है इस फोटो का पूरा माज़रा चलिए बताते हम आपको अब इस दिल्चस फोटो को शेर करने का इशारा बहुत दोनों को एक साथ देखकर फैंस बहुत खुश हैं और दोनों एक साथ धमाका देने आ रहा है जिसकी एक जला कल ही आचुकी आरुदीप के इस नई फोटो में पवंदी परुनी ताग किसी स्टूडियो जैसे घर में बैठे नज़र आ रहा है इनके साथ सली मर्चेंट भी और तीनों की एक साथ वाली फोटो ने बहुत कुछ बया कर दिया बहुत कुछ अपने फैंस को बता दिया फोटो में इन तीनों के पीछे कहदो का वोड भी लगाया और इसी वोड से ही लोगों को पूरी बात समझा गई अगर नहीं समझे तो हम बताते हैं कि क्या है पूर पवंदी परुनिता नजर आएंगे और अभी से सलीम मर्चेंट ने पूरी तैयारी कर लिए सलीम मर्चेंट ने एलान तो नहीं किया लेकिन ये इशारा साफ साफ बता रहे हैं सलीम मर्चेंट ने इस जोड़ी को अभी से सलेक्ट कर लिया सलीम मर्चेंट को ये जोड़ी इत टाइम बाद पवंदीप अरुनिता स्टूडियो वर्जन में कैसे लगेंगे इसके लिए भी फैंस काफी ज़ाद एक्साइटेड हैं फोटो में पवन आर्टा बहुत खुश देख रहे हैं कभी अरुनिता प्यानो बजाते बजाते पवन को देख रही हैं जी हां सौंग के क साथ साथ रोमैंस भी हो रहा है अरुनिता की निगाओं को अगर आपने गौर क्या हो तो देखिए कैसे पवन को चोरी चोरी देखे जा रही हैं चहरे पर स्माइल के साथ देल और ध्यान पवंदीप को दे बैठी हैं अब इस फोटो में पवंदीप अरुनिता को एक साथ देकर आप क्या सोच रहे हैं कॉमेंट वॉक्स में जरूर बताओं अब इस शो में गए दो कलाकारों पर ऐसी आफत आई कि बड़ा हास सा होते होते बचा यू कहें कि कभी-कभी ये छोटे-छोटे हास से मौत के मूह में ले जाते हैं और अभी-अभी इस हास से का शिकार ह होते होते बची मशूर सिंगर नेहा ककर जो की शो में अपनी पूरी टीम और पती के संग पहुची थी शो में नोंने बहुत मस्ती की पवंदी परुनिता शायली दानिस निहालतारों सब के सब सेट पर खूब गदर काट रहते करंट के जटके दिये गये शो में इतनी निकलते वी जो वाइरल हो रही है नेहा ककर सेट में अपने पैरों पर गई दी लेकिन निकली तो वीलचेयर पर अचानक ना जाने नेहा ककर को क्या हो जाता है कि वो वीलचेयर पर दर्द से चीखती दिखाई दी ना जाने नेहा ककर की तब्यत कैसे अचानक बिगड़ से बहान निकल रही थी, मीडिया ने उन्हें घेड लिया, नेहा ककर को वील्चेर पर देकर सब पूशे लगे कि अचानक क्या हो गया, सब घबरा गये, सब ने नेहा ककर को घेड लिया, और इतनी भीड और शोड शरावा देकर नेहा के पती रोहन प्रीत का दिमाग खराब हो गया, गुस्से से आग बबूला रोहन प्रीत मीडिया पर ही सबार हो गये, चिलाने लगे, रोहन प्रीत तो मीडिया के कैमरे को बंद करने के लिए आगे बढ़ गये, उनकी जगे कोई और भी होता तो शायदिया ही करता, क्योंकि लोग नेहा ककर की दिक्कत देखते हुए भी फोटो लेने के लिए भीड लगाने लगे, उन्हें निकलने तक नहीं दे रहे थे, जिसके बाद रोहन प्रीत को चीखना पड़ा, चिलाना पड़ा और भीड से निकल कर वो नेहा को ले कर गये, हलाकि अभी तक पता नहीं चला कि अचानक नेहा की तव्यत कैसे खराब और क्या हुआ, आपको बता दें, इस से पहले इस शो में इमली फेम सुम्बूल भी गई थी, और वो भी इस शो में हास से का शिकार हो चुकी है, उनके सिर में भी चोड लग गई थी पवंदीप राजन अरुनिता कांचिलाल आज अथने दोस्त की शादी में बहुत बिजी रहने वाले हैं, आज तो पवंदीप अरुनिता मोहमत दानिष्ग की शादी में पहुशने की पूरी तàiयानिया कर चुके हैं, क्योंकि आज पवंदीप अरुनिप अपना बिर्दे भी मुंबाई में celebrate किया तो वो इस वाग मुंबाई में है और मुंबाई में ही दानिश की शादी है तो इन्हें कोई बहाना नहीं मिलेगा अब बस रात का इंतजार क्या जा रहा है जब पबंदी परणता एक दूसरे का हाथ पगड़कर डान्स की शादी में एंट्री लेकिन मुहमबद दानिश की शादी में इन्हें कोई बहाना नहीं मिले वाला और इस वार दानिश की शादी में ये जरूर पहुचेंगे तो क्या कुछ रात में पबंदी परणता के संग होने वाला है पबंदी परणता के संदास में पहुचेंगे अरुनीता के गैट की नज़रे बने हुई है अरुनीता ज्रस या साड़ी पहन कर पवंदीप के सवंग एंच्री करने वाली है वही दानिश की बात करें तो दानिश के हल्दी मेहंदी सेरिमनी के वीडियो शोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहे हैं हल्दी सेरिमनी में दानिश ने यलो कुर तैयार हो जाएं दानिश के दुलेह वाले गेटप में देखने के लिए काफे ज़दा एकसाइटेड है उनके फैंस दानिश को धिर सारी बदाइयां मिल रहे हैं और दानिश के दोस्तों का इंतिजार किया जा रहा है आज शाम को दानिश की शादी देखने के लिए आप पबंदीप मुंबई के ब्लू हेल स्टूडियों में पहुचो और यहां पबंदीप ने कोई गाना भी रिकॉर्ट करवाया होगा अरुनीता के बिना आई पबंदीप अपना नया गाना रिकॉर्ट कर चुके हैं अभी तक इनके इस नए गाने के बारे में कुछ जादा अप डेट नहीं मिल लगी है काफी दिनों के बाद अरुनीता को हाउसपुल के सेट पर पबंदीप शायली दानिस निहालतार और नेहा रोहन के संग मस्ती करते देखा गया था ऐसा कहा जा रहा था कि इनका कोई नया शो आने वाला है जिसमें नेहा रोहन के साथ साथ पबंदी अरुटा कांचिलाल को मस्ती करते देखा गया और उसके बाद अरुटा कांचिलाल कहां चली गई कहां है कुछ पता नहीं लग रहा है लेकिन पबंदीप जरूर इस वक्त अपने गाने कोई रिकॉर्डिंग करवा रहे हैं साथी ताज मैल से भी पबंदीप के कुछ फोट आई दियर पबंदीप अपने दोस्तों के संग घूमने गया थे अब इतैक्त उन्हें रिश्वी केसे साथ अपने दोस्तों के सात्त देखा अर वहां आगा ताज्मायव भी पहुंचे ताज narrative को अके बिना अरुटा के आधरगया अरुटा कहां हैं पबंदीप के संग काम क्यों नहीं कर रही है आखिर क्या वज़ा है जो अरुनीता इतने लंबे ब्रेक पर गई है इस वारे में भी तरह तरह के सवाल किये जाने है गर आप भी उनके फैन है तो उनके लिए क्या कहना चाहिए उन्हें क्या राय देंगे उनके लिए क्या मैसेज देना चाहिए झाल झाल